नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Vikas GK classes में। और rajasthan GK में करने वाले हैं दोस्तों, आज का टॉपिक है जो अपना ये है किसान आंदोलन। राजस्थान में किसान आंदोलन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों। तो 25 क्वेश्चन करेंगे और किसान आंदोलन से टॉप सारे टॉप के टॉप जो परीक्षा पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, वो 100 क्वेश्चन करेंगे दोस्तों। तो 25-25 क्वेश्चनों की अपनी चार क्लास होगी। शुरू करते हैं दोस्तों आज की क्लास। पहला क्वेश्चन है, मेवाड़ का वर्तमान शासन नामक पुस्तक किसने लिखी? मेवाड़ का वर्तमान शासन नामक पुस्तक किसने लिखी दोस्तों? ऑप्शन सी हो जाएगा माणिक्यलाल वर्मा, ऑप्शन सी सही उत्तर होगा दोस्तों। अगला प्रश्न है आज का दूसरा प्रश्न है दोस्तों, पूछे आपसे, अलवर के शासक जयसिंह द्वारा जंगली सूअरों को मारने पर प्रतिबंध लगाने के कारण अलवर में आंदोलन कब हुआ? तो अलवर में जो शासक थे दोस्तों वो जयसिंह थे और उन्होंने किसानों की चौपट होती फसलों को जो सुअर खा रहे थे, तो किसानों ने क्या किया, सुअरों को मारने का निर्णय लिया। और जयसिंह की सरकार ने, यानी अलवर में जो जयसिंह का शासन था, उसने अलवरों अलवर में सुअरों को मारने पर प्रतिबंध लगा दिया था। तो इस कारण किसानों ने आंदोलन कर दिया था अलवर में। और वो आंदोलन कब हुआ था दोस्तों? तो वो आंदोलन हुआ था आपका 1921 में, ऑप्शन ए सही होगा। अगला क्वेश्चन है आज का दोस्तों, तीसरे प्रश्न में पूछा है, महात्मा गांधी ने किस घटना को जलियांवाला बाग हत्याकांड की घटना बताते हुए उसे दोहरी डायरी दोहरी डायर शाही कहा? दोहरी डायर शाही का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। ये 2023 में दो परीक्षाओं में ये क्वेश्चन आया है दोस्तों, और 2024 के लिए भी किसी भी परीक्षा के लिए क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो इसका उत्तर होगा दोस्तों नीमूचाना हत्याकांड, option D. Important question note करिएगा दोस्तों। तीसरा क्वेश्चन है आज का। चौथा क्वेश्चन है आपका, माधो सिंह व गोविंद सिंह का संबंध निम्न में से किस किसान आंदोलन से था? माधो सिंह व गोविंद माधो सिंह व गोविंद सिंह का संबंध था दोस्तों वो था अलवर किसान आंदोलन से, ऑप्शन सी सही होगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन पांचवा क्वेश्चन पूछा गया आपसे दोस्तों। पांचवें क्वेश्चन में पूछा है, राजस्थान में कृषक आंदोलन का प्रारंभ सर्वप्रथम कहाँ हुआ था? तो कृषक आंदोलन का सर्वप्रथम प्रारंभ आपको पता ही है दोस्तों, पूरे विश्व में दोस्तों सबसे मशहूर किसान आंदोलन हुआ, ऑप्शन बी बिजोलिया किसान आंदोलन अठारह सौ सत्तानवे से लेके 1941 तक ये किसान आंदोलन चला था। और पहला अहिंसक यानी हिंसा नहीं हुई थी दोस्तों, अहिंसक किसान आंदोलन था। और इसके जो नेतृत्वकर्ता थे दोस्तों वो थे विजय सिंह पथिक, विजय सिंह पथिक। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, छठा क्वेश्चन आपसे पूछा है, निम्नलिखित में से कौन बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित द्वितीय जांच आयोग के सदस्य नहीं थे? क्वेश्चन अच्छा है दोस्तों, उत्तर होगा बिंदुलाल भट्टाचार्य सदस्य नहीं थे, रमाकांत मालवीय सदस्य थे, ठाकुर राज सिंह थे, मेहता तखत सिंह तीनों सदस्य थे, बिंदुलाल भट्टाचार्य सदस्य नहीं थे दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आज का सातवां क्वेश्चन दोस्तों, पूछा गया है बिजोलिया किसान आंदोलन कितने समय तक चला था? बिजोलिया किसान आंदोलन कितने समय तक चला था दोस्तों? चौवालीस वर्षों तक। ऑप्शन डी सही होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, चौवालीस वर्षों तक बिजोलिया किसान आंदोलन चला था दोस्तों। अगला क्वेश्चन आज का आठवां क्वेश्चन है और पूछा है आपसे, किसान पंचायतों को मजबूत बनाने की दृष्टि से किस वर्ष पूर्वी मेवाड़ परिषद पूर्वी मेवाड़ परिषद की स्थापना की गई थी? तो कब की गई थी दोस्तों? ऑप्शन सी 1922 में किसान पंचायतों को मजबूत बनाने के लिए पूर्वी मेवाड़ संघ की स्थापना की गई थी, मेवाड़ परिषद या संघ की स्थापना की गई थी। नौवां क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, नौवां क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट करिएगा। नानक भील व देवलाल गुर्जर, नानक भील व देवलाल गुर्जर का संबंध निम्नलिखित में से किससे था? किससे था दोस्तों इन दोनों का संबंध? और ऑप्शन ए सही होगा, बूंदी किसान आंदोलन से था दोस्तों। 1921 में चला था किसान आंदोलन दोस्तों, बूंदी किसान आंदोलन। अगला क्वेश्चन देखिएगा, दसवें क्वेश्चन में पूछा है आपसे, किस समाचार पत्र के माध्यम से विजय सिंह पथिक ने बिजोलिया किसान आंदोलन को भारत में चर्चित बनाया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। समाचार पत्र था प्रताप और शंकर विद्यार्थी, शंकर विद्यार्थी के द्वारा यह समाचार पत्र निकाला गया था दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिएगा, ग्यारहवां क्वेश्चन है दोस्तों, सन 1916 में निम्नलिखित में से किसने बिजोलिया किसान आंदोलन का आयोजन किया था? किसने किया था दोस्तों? ये किया था दोस्तों, ऑप्शन बी सही होगा, विजय सिंह पथिक ने किसान आंदोलन का आयोजन किया था। क्वेश्चन नंबर 12 देखिएगा दोस्तों, पूछा गया आपसे, बिजोलिया किसान आंदोलन की अवधि है, कितनी अवधि है दोस्तों बिजोलिया किसान आंदोलन की? मैंने अभी बताया था अठारह सौ सतानवे से लेके और 1941 तक चौवालीस वर्षों तक अहिंसक आंदोलन चला था दोस्तों। अगला प्रश्न देखिएगा, आज का तेरहवां क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, राजस्थान के भीलों के लिए गुरु गोविंद द्वारा गठित सामाजिक धार्मिक संगठन निम्नलिखित में से कौन सा है? कौन सा संगठन है दोस्तों गुरु गोविंद सिंह द्वारा, ये गुरु गोविंद गुरु द्वारा? तो ऑप्शन डी सही होगा दोस्तों इसका उत्तर है, option C, sorry option C सही होगा दोस्तों। और ये सम सभा की स्थापना की थी 1913 ईस्वी में।
अगला प्रश्न है दोस्तों, चौदहवां क्वेश्चन पूछा गया आपसे, इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, किसान आंदोलन से क्वेश्चन हर परीक्षा में आता है दोस्तों। ऊपरमाल पंच बोर्ड की स्थापना की गई थी, ऊपरमाल पंच बोर्ड की स्थापना कब की गई थी दोस्तों, ये बात अपने को पूछी गई है। और ऑप्शन सी होगा सही दोस्तों, 1917 में। और मन्ना मन्ना दोस्तों मन्ना पटेल को इसका मन्ना पटेल को इसका सरपंच बनाया गया था, सरपंच ऊपरमाल पंच बोर्ड का और सरपंच बनाया गया था। और हरियाली हरियाली अमावस्या को हरियाली अमावस्या को ये स्थापना की गई थी दोस्तों, याद रखना। अगला क्वेश्चन देखिएगा, पंद्रहवां क्वेश्चन पूछा आपसे, बिजोलिया किसान आंदोलन का कारण कितने प्रकार के कर और बेगार थी? कितने प्रकार के कर और बेगार थी दोस्तों? ये होगा ऑप्शन डी, चौरासी प्रकार के कर और बेगार थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट करना दोस्तों। सोलहवां क्वेश्चन देखिएगा, पूछा गया है सोलहवें क्वेश्चन में आपसे, किस किसान आंदोलन के दौरान जागीरदार व किसानों के मध्य समझौते को बोल्शेविक की संज्ञा दी गई थी? कौन सा किसान आंदोलन था जागीरदारों व किसानों के मध्य, तो ये इसकी बोल्शेविक संज्ञा दी गई थी, संज्ञा दी गई थी दोस्तों। और ये होगा ऑप्शन बी, बेंगू किसान आंदोलन, राइट आंसर होगा दोस्तों। सत्रहवां क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों आज का, नीमूचाना हत्याकांड जिसे गांधी जी ने जलियांवाला जलियांवाला बाग हत्याकांड से भी विभत्स कहा है, कब हुआ था? यानी नीमूचाना हत्याकांड कब हुआ था, ये बात अपने को पूछी है दोस्तों। ऑप्शन सी सही होगा, चौदह मई 1925 को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नोट कर लिएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, नोट करना। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अठारहवां क्वेश्चन दोस्तों, अठारहवें क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है नीमड़ा हत्याकांड कब घटित हुआ था? नीमड़ा हत्याकांड कब घटित हुआ था दोस्तों? 1922 ईस्वी में। ऑप्शन ए सही उत्तर होगा। उन्नीसवां क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, उन्नीसवें क्वेश्चन में पूछा है आपसे, बिजोलिया किसान आंदोलन में किस जाति के किसान सर्वाधिक संख्या में थे? बी ऑप्शन सही होगा, धाकड़ जाति के किसान थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नोट करना दोस्तों, धाकड़ सबसे ज्यादा थे बिजोलिया किसान आंदोलन में। बीसवां प्रश्न है आज का, बिजोलिया किसान आंदोलन के दौरान प्रवर्तित विद्या प्रचारणी सभा के प्रवर्तक थे। प्रवर्तित विद्या प्रचारणी सभा के प्रवर्तक कौन थे दोस्तों, ये अपने को बात पूछी है। ऑप्शन डी सही होगा, विजय सिंह पथिक जी प्रवर्तक थे। इक्कीसवां क्वेश्चन देखना दोस्तों आज का, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नोट कर लेना दोस्तों इस क्वेश्चन को। मेवाड़ पुकार इक्कीस सूत्री मांग पत्र का संबंध किससे था? इक्कीस सूत्री मेवाड़ पुकार, ये इक्कीस सूत्री मांग पत्र का संबंध मोतीलाल तेजावत से था दोस्तों, 1921 में प्रस्तुत किया था। अगला प्रश्न देखिएगा, बाईसवां प्रश्न है और पूछा है आपसे बाईसवें प्रश्न में, निम्नलिखित में से किसने डूंगरपुर और ये बांसवाड़ा है दोस्तों, बांसदा नहीं, बांसवाड़ा में भील आंदोलन का नेतृत्व किया था। भील आंदोलन का ये नेतृत्व किसने किया था दोस्तों? ऑप्शन सी सही होगा, स्वामी गोविंद गिरी ने 1913 के लगभग ये आंदोलन का नेतृत्व किया था दोस्तों। अगला प्रश्न देखिएगा आज का तेईसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन 1921-22 में मेवाड़ के भीलों के आदिवासी किसान आंदोलन के महत्वपूर्ण व्यक्तियों में से एक है? अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, महत्वपूर्ण व्यक्तियों में से एक है दोस्तों, ये बात अपने को पूछी है और ऑप्शन ए सही होगा दोस्तों, मोतीलाल तेजावत, क्योंकि मोतीलाल तेजावत ही भीलों के सभी आंदोलनों का नेतृत्व करते थे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों चौबीसवां क्वेश्चन है और पूछा आपसे, स्वतंत्रता सेनानी विजय सिंह पथिक निम्न में से किस समाचार पत्र के संपादक थे? किस समाचार पत्र के संपादक थे दोस्तों? ऑप्शन है डी सही होगा, ये राजस्थान केसरी 1919 में महाराष्ट्र वर्धा, महाराष्ट्र वर्धा से निकाला गया था दोस्तों। केसरी जी, राजस्थान केसरी समाचार पत्र, और इसके संपादक कौन थे? विजय सिंह पथिक जी संपादक थे दोस्तों। दोस्तों आज का लास्ट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन कराने से पहले दोस्तों मैं आपसे कहना चाहूँगा, अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो पे नए आए हो या वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना दोस्तों, और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करना दोस्तों। और अगर आप किसी स्टडी ग्रुप से जुड़े हो ना दोस्तों तो इस वीडियो को स्टडी ग्रुप में शेयर ज़रूर करना दोस्तों। और लास्ट क्वेश्चन मैं आज रीड कर रहा हूं दोस्तों, 1916 में निम्न में से किसने बिजोलिया किसान आंदोलन या बिजोलिया किसान पंचायत का आयोजन किया था? 1916 में किसने बिजोलिया किसान पंचायत, अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, बिजोलिया किसान पंचायत का किसने आयोजन किया था दोस्तों? इस क्वेश्चन का उत्तर मुझे आप कमेंट में बताना। तब तक के लिए आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं किसी नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।